हे व्हाट्सअप गाइस, एक और नई वीडियो में सभी का स्वागत है। तो गाइस आज हम खेलने वाले CrisisX। तो इसके कंट्रोल थोड़े बढ़िया से लगे मुझे। तो गाइस गेम बड़ा मस्त लगा मुझे। और लास्ट में हम अपना घर बिल्ड करेंगे, देखते हैं कहाँ पर बिल्ड होगा। पहले हमें ये मिशन कंप्लीट करने होंगे, जो ये यहाँ पर आते हैं ना, ये कि यहाँ पर जाओ और ये उठाओ वो उठाओ। तो चलो इसको उठाते हैं। ये वोकी टॉकी है और पता नहीं क्या है, कोई ऑडियो रिसीव होगी इससे और तो क्या होगा। तो चलो चलते हैं 10 मीटर दूर हमसे पता नहीं क्या पड़ा है। और ये यहाँ पर है स्टोन बैग है, बैग को उठा लेते हैं। और यहाँ पर है नोटबुक, तो इस नोटबुक को उठाते हैं। तो इसके अंदर हमारी रेसिपी वगैरह होती है गाइस, तो इसको ज़रूर उठा लेना। तो सब कुछ देख लेते हैं अब। तो यहाँ पर मैं पहली बार खेल रहा हूँ गेम, और गाइस इसमें बहुत सारे कंट्रोल है और मेरी हेल्थ 36 है। तो अब चलो उस 350 मीटर की दूरी पर जो दिखा रहा है वहाँ पर चलते हैं। और गाइस वहाँ पर हमें थोड़ी बहुत लूट मिल जाएगी। और मेरे पास क्लब है, स्टोन एक्स है मैं, और ये थोड़ी सी क्लोथ है और can meet है। तो बेरी वगैरह सब कुछ कलेक्ट कर लेंगे गाइस। बैग की कैपेसिटी 20 है, तो सब कुछ चेक करते हुए चलेंगे। और चलो अब जल्दी से चलते हैं वहाँ पर, जो यहाँ पर 200-300 मीटर दूर है हमसे। और ये फूड खाया हमने, हमें भूख लग रही थी। तो चलो अब चलते हैं। मैं वीडियो थोड़ा फास्ट कर देता हूँ गाइस, ताकि आप लोगों को बोरिंग ना लगे। तो गाइस जल्दी से चलते हैं, उस साइड पर ही चलेंगे और रास्ते में जो कुछ आएगा हम उसको सब कुछ देखते हुए चलेंगे, क्या क्या कुछ है। तो स्टोन वगैरह इन सबको पिक करते हुए चलेंगे। और गाइस सामने एक तरफ कैंप फायर जल रहा है, तो यहाँ पर देखते हैं हमें क्या मिलेगा। तो हम अपनी लोकेशन पर पहुँच चुके हैं, तो हमें इस डब्बे को खोलना है। तो इस डब्बे पर क्लिक करते ही ये हमारा खुल जाएगा। तो ये खुल गया। तो इसमें सारा सामान है गाइस जो हमारे काम आएगा, तो सारा पिक कर लेते हैं। तो पिक अप आल पर क्लिक करेंगे तो सारी चीज़ें हमें मिल जाएगी। तो पिक ऑल कर लेते हैं, तो सारे सामान ऐड हो गए हमारी इन्वेंटरी में या कहीं बैग में। और यहाँ पर कुछ पिकनिक बकेट है, बास्केट, तो इसको ओपन करते इसमें भी can meet है। तो गाइज ऑनलाइन गेम आप अपने दोस्त के साथ भी खेल सकते हो। अभी ये बीटा सर्वर में है, बड़ा ही मस्त गेम है और थोड़ा बड़ा भी है। तो देख लेना, 4 GB करीब का गेम है ये। और इंडिया में इसका सर्वर कल परसों ही आया है। तो फर्स्ट एड वगैरह सब कुछ उठा लेते हैं गाइज, हमारे सारी चीज़ें काम आएगी आगे। और गाइज इसमें ज़ॉम्बी हमला नहीं करते स्टार्टिंग में, लेकिन जब जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे ज़ॉम्बी आप पर हमला करना स्टार्ट कर देगा। सो बेटर होगा कि अगर आप बढ़िया इक्विपमेंट लेकर चलो। तो अल्ट्रा पर खेल कर देखते हैं। तो गाइस अल्ट्रा पर सेटिंग बढ़िया चल रही है मेरी में। तो चलो चलते हैं सीधे सीधे, अब हमारे नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं, वहाँ पर हमें थोड़ी बहुत लूट मिलेगी। और गाइस लास्ट में हम पक्का एक बेस बनाएंगे, बिना बेस बनाए हम वीडियो ख़त्म नहीं करेंगे। तो वीडियो पूरी ज़रूर देखना, बड़ी मस्त है। और चैनल को गाइस सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि इसकी वीडियो मैं डालता रहूँगा अब। और वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना कि उन्हें पता चले कि ये गेम आया है और वो भी खेल सके। वैसे गाइस बीटा टेस्टिंग में अभी। तो चलो चलते हैं सीधे। गाइस यहाँ पर इस इन्वेंटोरी में कुछ खास मुझे दिख नहीं रहा है कि मेरे पास क्या क्या है, मतलब कि ये नहीं कह रहा क्या क्या है, लेकिन है सब कुछ, लेकिन भी कुछ खास है नहीं। तो चलो एक दो बंदे को मारते हैं। तो ये टॉम टर्की है, तो इसको मारते हैं, इसके सिर पर मारेंगे गाइस। तो ये भाग रहा है, तो इसको हम वुड क्लब से मार सकते हैं। तो चलो इसके फैदर वगैरह उठा लेते हैं, हमारे काम आएगा आगे। तो यहाँ से 50 मीटर दूर एक और कैंप है, तो यहाँ पर चलते हैं। यहाँ पर ज़ॉम्बी है, इसको मारने की कोशिश करते हैं, शायद ये हम पर हमला करेगा। तो इसने अभी तो हमला नहीं किया, तो इसको मारते हैं। तो ये एक में ही ख़त्म हो गया गाइज। तो वुड एरो की पता नहीं किसकी रेसिपी मिली है। तो चलो चलते हैं। और यहाँ से इस पर जूट वगैरह पता नहीं क्या क्या है। और गाइज ये बार बार मेरी नोटबुक खुल जाती है। तो चलो सीधे चलते हैं और यहाँ पर इस चेस्ट को खोलते हैं, देखते हैं क्या मिलेगा। तो इतने गाइज आप वीडियो को लाइक करो और सब्सक्राइब कर लो चैनल को इतने। तो गाइज यहाँ पर कुछ है नहीं, सारी चीज़ें वैसी है सिंपल। तो फर्स्ट एड वगैरह सब कुछ उठा लेते हैं। और गाइज अगर आप इनको कंप्लीट नहीं करोगे तो आप आगे नहीं बढ़ सकते। तो पहले आपको मिशन कंप्लीट करने ही होंगे, जब भी आप आगे बेस बूस्ट बना सकते हो, उससे पहले कुछ नहीं कर पाओगे। तो बेटर होगा आप उससे बेस बनाने से पहले अपने मिशन कंप्लीट कर ले, फिर उसके बाद आप फ्री हो जाएंगे, आप कुछ भी कर सकते हो। जो चीज़ आपको मिले आप उसकी रेसिपी निकाल सकते हो, सारी चीज़ें। तो फर्स्ट एड उठाते हैं और यहाँ पर घनी रेसिपी हो चुकी है मेरे पास स्टार्टिंग से, और फर्स्ट एड मैंने उठा लिए। तो अब चलो चलते हैं दूसरी साइड। काफ़ी देर बाद मैंने देखा कि एक टावर है, तो इस टावर पर हमें जाना है। तो चलो चलते हैं ऊपर की साइड। और गाइस ये टावर पर भी बड़े आराम से चढ़ती है, इसके ग्राफिक बड़े मस्त है गाइस। 4 GB का गेम है, अगर आप नहीं खेल सकते गेम तो मत खेलना गाइस, बड़ा ही हैवी गेम है वैसे भी ये। तो यहाँ पर मैप है, इस मैप को भी ले लेंगे। और यहाँ पर एक सेफ है, तो इसको खोलते हैं, देखते हैं क्या मिलेगा हमें।
तो इस सेफ में गाइस कपड़े वगैरह थे तो सारे उठा लेते हैं, हमारी सारी चीज़ें काम आएगी। और एक आरवी की मिली है, तो चलो देखेंगे इसको बाद में। और ये है मैप, तो इस मैप को भी उठा लेते हैं। इस मैप से हमें सब कहीं की लोकेशन मिलेगी, तो उस ये बढ़िया चीज़ है, मैप के बिना तो आप कुछ कर ही नहीं पाते। और ये यहाँ पर लैंप है, तो इसको मारने की कोशिश करते थे, टूट नहीं रहा। तो चलो बाहर की साइड चलते हैं और देखते हैं क्या कुछ है अब और क्या कुछ नहीं है इस टावर के ऊपर। तो एक ये है वैली सी, पता नहीं क्या प्रोनाउंसिएशन कर रहा हूँ मैं, लेकिन सही है। बैग है, इस बैग से भी हमें लूट मिली है थोड़ी सी। तो चलो बाहर चल कर देखते हैं। तो यह यहाँ पर एक टी शर्ट पड़ी है, तो इस टी शर्ट को भी उठा लेते हैं। और पेन किलर सब कुछ उठा लेंगे गाइस, पेन किलर टैबलेट। और ये गाइस बार बार नोट खुल जा रहे हैं, तो मुझे थोड़ी सेटिंग करनी पड़ेगी इसके लिए भी। तो चलो मैंने सारी चीज़ें उठा ली, अब नीचे की साइड चलते हैं जल्दी से और हमारे नेक्स्ट टारगेट की ओर चलते हैं जो है 500 मीटर दूर। तो गाइस बड़ा ही झमेला इस गेम में, कम से कम आपके 2 घंटे तो आराम से इजीली लग जाएंगे इन मिशन को करने में ही। तो ये लूट मिली है देख लो, तो लूट ज़्यादा खास है नहीं अभी मेरे पास। तो चलो जल्दी चलते हैं नेक्स्ट मिशन की ओर। तो मुझे एक एनिमी मिला था, मैंने उसको रिकॉर्ड नहीं किया। तो देखते हैं यहाँ पर भी कोई एनिमी मिल सकता है हमें, लेकिन हम एनिमी को मार नहीं सकते गाइस। और पेन किलर लेते हैं जल्दी से और चलते हैं सामने की तरफ। और गाइस यहाँ पर टॉम टर्की, तो गाइस हमें शायद उसको मारना है, वुड क्लब से ही मार देंगे हम इसको। तो चलो इससे ही मारते हैं। तो 1 2 3। तो गाइस इनको ज़्यादा हर्ट नहीं होता है इनसे, वुड क्लब से। तो ये लेटर फ्रॉम बॉस है, तो पता नहीं क्या है, इसको हम बाद में पढ़ेंगे। Iron rod, stone hammer, thin rod वगैरह पता नहीं क्या क्या मिला है। तो इन सब चीज़ों को बाद में देखेंगे। इन सारी चीज़ों की रेसिपी मिली हमें। और यहाँ पर can meet वगैरह है। एक कार खड़ी है स्क्रैप, तो इस क्रेट को खोलते हैं जल्दी से। तो अगर आप इस क्रेट को खोलते हो और आप थोड़ा बहुत हिल जाते हो तो ये कैंसिल हो जाता है। तो स्क्रैप मेटल भी बड़ा काम का चीज़ है। आयरन रोड मिला हमें और ओक स्टिक और वुड वगैरह घनी चीज़ें मिली हैं। तो गाइस चलो चलते हैं अब हमारा नेक्स्ट टारगेट की ओर। इस बैग को खोल लेते हैं और नेक्स्ट टारगेट हमारा घर होगा, तो उस घर में जाकर हम लूट करेंगे। तो चलो चलते हैं जल्दी से। और यहाँ पर कुछ है नहीं, तो नेक्स्ट टारगेट हमारा यहाँ पर है, हम पहुँच चुके हैं। और गाइस यहाँ पर बहुत ज़ॉम्बी है, तो ये ज़ॉम्बी हम पर हमला कर सकते हैं, इन्फेक्टेड है सारे। और चलो यहाँ पर ये बॉक्स है, इस बॉक्स को खोलते हैं जल्दी से। और ये ज़ॉम्बी आ गए हैं गाइस, इनको मारते हैं जल्दी से। मेरे पास आयरन रोड बना ली थी मैंने, उनके लिए ही बनाई थी, तो आयरन रोड निकालते हैं और इनको पेलते हैं जल्दी से। तो पहले वुड क्लब से ही देखते हैं, तो इनको डैमेज कम जा रहा है वुड क्लब से तो, लेकिन मर जाएंगे, वुड क्लब से ही मर जाएंगे। मुझे नहीं लगता मुझे निकालने की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये मैंने वुड क्लब से ही मार दिए। तो ये सारी चीज़ें उठा लेते हैं जो इनसे हमें मिली है, हमारे काम आएगी है। और अब चल कर ये चेस्ट खोलते हैं गाइज। तो ये रहा एक ज़ॉम्बी, तो इसको मारते हैं। तो ये 2 हिट में ख़त्म। और इससे जूट और बेरी वगैरह फाइबर मिले हैं। तो इन सब चीज़ों को बाद में देखेंगे, पहले ये क्रेट भी खोलनी है हमें। तो चलो इस क्रेट को खोलते हैं। और यहाँ पर एक बीच शॉर्ट्स थी, तो शॉर्ट्स वगैरह की तो हमें ज़रूरत है नहीं, तो चलो इसको ही खोलते हैं, लॉन्ग क्रेट। तो चलो जल्दी से खोलते हैं। तो इसमें कुछ है, तो इसमें गाइस हमारे काम की चीज़ें थी थोड़ी सी, लेकिन ज़्यादा काम की नहीं थी। तो चलो ये चला कर देखते हैं क्रॉस बो दोबारा से। और यहाँ पर ये बैग है, तो इस बैग को खोलते हैं। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए। यहाँ पर बोतल है, बोतल वगैरह सब कुछ उठा लेंगे गाइज, ब्रांच, can meet सब कुछ काम आएगा गाइज हमारे। और चलो चलते हैं अब दूसरी जगह, पहले इसको मारते हैं इस इन्फेक्टेड ज़ॉम्बी को। तो गाइज ये बच जा रहा है बार बार, तो इसको एक बार और हिट करते हैं। तो बहुत ज़्यादा डैमेज देता है गाइज ये क्रॉसबो वैसे। और ये लास्ट में मर ही गया। तो चलो इसकी लूट उठाते हैं और चलते हैं अब दूसरी साइड। <clears throat> तो गाइज यहाँ पर आ चुके हमें घर है। तो गाइज इस घर से हमें होम स्टेड का प्लान मिल सकता है। और गाइज इस प्लान से हम अपना घर बनाएंगे और सारी चीज़ें करेंगे।
और इसका जो प्लान है वो बिल्कुल सेम टू सेम है हमारा लास्ट डे रूल सर्वाइवल जैसा। तो बड़ी अच्छी बात है, मुझे समझने में दिक्कत नहीं हुई। तो चलो होमस्टेड प्लान ले लिया हमने। और यहाँ से थोड़ी बैंडेज वगैरह, और हम इससे ऊपर ही अपना बेस बना पाएंगे शायद, ऐसा ही कुछ है इसमें। अब OF तो चलो देखेंगे सारी चीज़ें। इसमें यही बता रखा है, नीचे होम का साइन लगाकर कटर, ऊपर होम बना रखा है, तो शायद हम वहीं पर अपना बेस बना पाएंगे। तो चलो जल्दी से चलते हैं। मुझे एनिमी दिखा है यहाँ पर, तो चलो इसको शूट करने की कोशिश करते हैं। और गाइस ये भागने लग रहा है यहाँ से। तो ये देखो एरो फेंक रहा है, लेकिन इसकी लग नहीं रही मुझे, तो मैं भी ट्राई मार लेता हूँ एक बार। तो वो रहा बंदा साइड में आ गया मेरे। और गाइस इसके कंट्रोल थोड़े स्मूथ नहीं लगे मुझे, जो ये शूट करने के होते हैं ये वाले। तो चलो इसको शूट करते हैं। और गाइस देखो डर गया <laughs> तो उछलने लग रहा है। तो चलो उछलने दो इसे। तो गाइस ये लड़का है लड़की समझ नहीं आ रहा मुझे, तो लड़की है क्योंकि लड़का वाला कैरेक्टर तो इन लोगों ने दे ही नहीं रखा ना। तो चलो छोड़ते हैं इसको जल्दी से, और हम इसको छोड़कर यहीं से चलते हैं अपने दूसरे तरफ। मैंने यहाँ से भी कर लिया है और यहाँ पर भी कुछ नहीं था ज़्यादा खास। तो अब चलते हैं दूसरे वाली ओर। तो गाइस वो शायद मेरा लास्ट होगा, फिर उसके बाद हम अपना बेस बनाएंगे। और वहाँ जाने से पहले आप मेरी लूट देख लो, जो लूट मुझे अब तक मिली है यहाँ पर। तो गाइस मेरे पास बहुत सारी लूट हो चुकी है, तो मेरे सही काम आएगी ये सारी। तो लकड़ी का स्टैक हम 500 ही रख सकते हैं, तो ये बड़ा बेकार लगा मुझे। तो चलो चलते हैं जल्दी से। मुझे यहाँ पर एक घर दिखा है गाइज, और मेरी हेल्थ कति डाउन हो चुकी है, मेरे पास स्टेमिना नहीं बचा है। और गाइज हमें इस घर के अंदर जाकर इस घर को लूटना है अब। तो चलो जल्दी से चलते हैं। और गाइज यहाँ पर भी ज़ॉम्बी है। तो गाइज थोड़ी सी वीडियो फास्ट करते हैं, क्योंकि यहाँ पर बड़ा ही टाइम लग जाएगा हमारा, यहाँ पर ज़्यादा वेस्ट करें तो, और आपका भी वेस्ट हो जाएगा। तो इससे अच्छा हम वीडियो को थोड़ा फास्ट करते हैं। तो गाइज इन ज़ॉम्बी को जल्दी जल्दी मारते हैं गाइज। तो चलो जल्दी से मारते हैं इनको सबको। और यहाँ पर हम लूटते हैं। तो यहाँ पर कुछ लूट दिख नहीं रही है मुझे, तो इस साइड चलते हैं। और यहाँ पर लेदर का शूज पड़ा है, तो हमें वो चाहिए, चेक करेंगे क्या है क्या नहीं है। तो इस वुड क्लब को डिस्कार्ड करते हैं, इसको घेरते हैं नीचे। और मिल्क वगैरह है, तो क्या घेरेगा गाइस मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा। तो ये यहाँ पर लेदर का शूज है जो हमने उठा लिया है। तो इसको देखेंगे गाइस लास्ट में, अगर ये अच्छा लगा तो हम रखेंगे, नहीं इसको घेर देंगे। तो यहाँ पर एक सूटकेस है, इसको जल्दी से ओपन करते हैं। तो गाइस इसके अंदर हमें से मेडी मिली है, सिर्फ मेडिसिन वगैरह ही। और गाइस एक मिशन और है लास्ट, जो 200 मीटर दूर है यहाँ से, तो वहाँ पर भी चलेंगे जल्दी से। गाइस फ्रिज में से मुझे मिल्क मिला है, पता नहीं कितना दिन पुराना है, तो इसको मारते हैं जल्दी से। तो ये क्लोथ है, इसको भी उठाते हैं। और गाइस यहाँ पर और कुछ नहीं है, तो जल्दी से चलते हैं हम आगे की ओर। और गाइस आपको ये सारे मिशन तो करने ही होंगे अगर आपको आगे बढ़ना है तो। और गाइस मेरा बैग फुल हो चुका है, तो हम अपनी सारी लूट बेफालतू की ड्रॉप कर देते हैं जल्दी से।
तो गाइज मैंने सारी लूट ड्रॉप कर दी है। तो अब चलते हैं। मैं मैप देख रहा था कि इस मैप में क्या है, इतनी देर में ज़ॉम्बी आ जाता है। तो चलो इन सबको मारते हैं जल्दी से। और गाइज ये ज़ॉम्बी बड़ा परेशान कर देते हैं, और तो चलो इनको जल्दी से मारते हैं, एक हिट और। तो गाइज ये आयरन रोड 3 हिट लेती है मारने में, लेकिन अगर हेड पर मारते हैं तो 2 में भी मर जाता है। तो अब हमारे नेक्स्ट मिशन की ओर चलते हैं और इनकी लूट उठाते हैं जल्दी से और चलते हैं। तो हम बाहर की ओर निकल कर आए हैं और यहाँ पर एक व्हीकल स्क्रैप मेटल पड़ा है, तो पता नहीं इसका क्या काम होता है, लेकिन चलो हम अपने मिशन की ओर चलते हैं। और गाइज हमें जल्दी से चलना होगा, हमें बेस भी बनाना है। और चलो जल्दी से चलते हैं। तो ये है बेस, बेस नहीं है मतलब कि यहाँ पर मिशन है। तो यहाँ से जल्दी जल्दी लूट उठाते हैं और अपनी सारी लूट लेकर जल्दी से चलते हैं। तो यहाँ पर बोतल, इस बोतल को भी उठा लेते हैं। ये सारी चीज़ें उठाकर चलते हैं गाइज। और यहाँ बाहर की तरफ है ये। और गाइज आपको इसमें लूट नहीं छोड़नी है बिल्कुल भी। अगर आप इसमें लूट छोड़ दोगे ना तो आपका मिशन पेंडिंग में रह जाएगा। तो बेटर होगा आप सारी लूट उठा ले। और गाइज इसे उठाने के बाद ही, ये मिशन करने के बाद ही आप आगे अपना बेस बना सकते हो, उससे पहले आप बेस भी नहीं बना सकते। तो ये सारी लूट उठाते हैं जल्दी से और चलते हैं बेस की बनाने की ओर। तो ये ज़ॉम्बी आ गया था। तो चलो अब चलते हैं, हमने मिशन कर लिया है। और देखो वहाँ पर है कंस्ट्रक्शन एरिया, तो इस कंस्ट्रक्शन एरिया में ही हम अपना बेस बना सकते हैं। तो गाइज मैंने बहुत ढूंढा और कंस्ट्रक्शन बेस में तो मैं आ चुका हूँ। यहाँ पर हम अपना बेस बना सकते हैं। और ये कोल माइन लेते हैं जल्दी से। और गाइज आयरन की भी ज़रूरत होगी होम स्टेड प्लान बनाने के लिए, तो जल्दी से चलते हैं, आयरन ढूंढते हैं कहीं। तो मेरे सामने ही है आयरन, ये रहा आयरन और। तो इसको तोड़ते हैं जल्दी से और हम अपना होम स्ट्रीट बेस प्लान बनाएंगे। <clears throat> तो मेरे पास सारा सामान हो चुका है, अब हम अपना प्लान बना सकते हैं। तो पता नहीं क्यों नहीं मिला मुझे, शायद मेरा बैग फुल था। तो ये रहा यहाँ पर, और इनको उठाते हैं। तो गाइज मेरा तो दिल घबरा गया था एकदम कि मैंने तोड़ा भी और मुझे लूट नहीं मिली। तो चलो इसको ड्रॉप करते हैं, इसको ही हटा देते हैं क्योंकि और सारी चीज़ें तो मेरे पास बेफालतू की है। तो चलो वो हटा देते हैं। तो आयरन मिल गया है, तो जल्दी से होम स्टेड प्लान बना लेते हैं। तो ये रहा होम स्टेड प्लान। और गाइस जब तक ये बन रहा है, जब तक आप देखो बंदों ने कितने सारे बेस बना रखे हैं। और आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्योंकि मैं इस पर वीडियो बनाता रहूँगा अब। और Last day rule तो मैं इतना खेलता नहीं हूँ ज़्यादा। तो चलो बनने वाला है और फिर हम अपना आगे बेस बनाएंगे। तो गाइज ये बन चुका है। और गाइज हम यहाँ पर बिल्ड नहीं कर सकते, आप देख रहे हैं इस एरिया के अंदर ही हम बिल्ड कर सकते हैं। और अगर आपकी इस जो ये फैंस आ रही थी इसके बीच में अगर रेड लाइन है तो आप बिल्ड नहीं कर सकते। तो चलो यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर हम बिल्ड कर सकते हैं क्या नहीं। तो शायद यहाँ पर बिल्ड हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर कोई बेस है नहीं। तो ये रहा, कहाँ गया, ये रहा होमस्टेड प्लान। तो इस पर क्लिक करते हैं प्लेस, तो यहाँ पर हम प्लेस कर सकते हैं। तो हमने होमस्टेड प्लान प्लेस कर दिया है। तो हमें वर्क बेंच की सारी रेसिपीज़ मिल गई है। तो इन सारी चीज़ों को हम बाद में बनाएंगे। तो चलो अब अपनी बेसल वगैरह लगाते हैं। तो गाइस ये बिल्कुल लास्ट डे रूल जैसा ही है, इसमें वही सारे फीचर्स हैं। और चलो लगाते हैं जल्दी से। लेकिन गाइस इसमें ये है ना, वुड बहुत ज़्यादा लेता है, कॉस्टली है बहुत। तो आप छोटा बेस बनाओगे तो भी सही रहेगा। तो चलो यहाँ से स्टार्ट करते हैं, अपना फाउंडेशन टेकते हैं जल्दी से। तो थोड़ी सी ऊपर की साइड के ऊपर टेकते हैं। तो मेरे पास 2000 लकड़ियाँ है, 2000 नहीं 2600। तो चलो यहीं से स्टार्ट कर देते हैं जल्दी से। और इससे बाहर तो हम बिल्ड नहीं कर सकते इस ग्रीन लाइन के, तो यहीं पर ही करते हैं, कुछ करना है जो। तो ये रहा, लगाते हैं जल्दी से। तो मैंने लगा दिए हैं गाइस, जल्दी जल्दी लगाते हैं बेजल वगैरह और फिर वो लगाएंगे। हम थोड़ा बड़ा बेस बनाते हैं गाइस, छोटा बेस तो क्या बनाएंगे, हमारे पास लकड़ी कमी नहीं है अभी। और गाइस जल्दी से वॉल लगाते हैं और फिर डोर वगैरह भी लगाएंगे। तो यहाँ पर सारा हम क्लोज कर देंगे। तो चलो अब लगाते हैं वॉल अंदर की साइड। तो गाइस अंदर की साइड 2x2 का रख लेते हैं, या फिर थोड़ा सा 2 स्पेस और बढ़ा देंगे। तो यहाँ पर डोर रखेंगे एक इस साइड, हाँ। तो लेफ़्ट साइड एक डोर रख देते हैं, डबल डोर रख देते हैं। तो चलो रखते हैं यहाँ पर एक डोर। और गाइस ये लकड़ी बहुत लेता है, डबल डोर लेता है 100 और सिंगल डोर लेता है 40, पता नहीं क्या कारण है। तो यहाँ पर डबल डोर का वो भी लगेगा जो होता है ना वो डोर्स, डबल डोर। तो चलो लगा दिए मैंने। और गाइस अभी रूफ भी लगानी है जिसको ये फ्लोर कहते हैं। तो ये एक वॉल यहाँ पर भी लगा देते हैं जल्दी से। तो ये अब फ्लोर रह रहा है तो फ्लोर भी लगाएंगे। पहले इसको क्लोज करते हैं यहाँ से, और एक वॉल एक डोर यहाँ पर भी लगा देते हैं, सिंगल डोर लगा देंगे यहाँ पर, और एक सिंगल डोर फ्रेम, वो डोर फ्रेम था, ये डोर है। तो चलो फ्लोर लगाते हैं जल्दी से। तो ये रहा, यहाँ से स्टार्ट कर देते हैं। पहले इसको क्लोज कर देते हैं, नहीं तो कोई आएगा और हमारी लूट उठा ले जाएगा बेफालतू में। और गाइज नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि आप कैसे मेंटेन कर सकते हो आपके बेस को, तो सारी चीज़ें बताऊंगा बाद में। तो अब हमारे पास लकड़ी की कमी हो गई है गाइज थोड़ी सी, और यहाँ पर लगाते हैं और यहाँ पर और फ्लोर लगाने अभी से तो फ्लोर ये रहा फ्लोर, तो इसको भी लगाते हैं जल्दी से। और फिर बाहर की साइड चलते हैं क्योंकि लकड़ी की कमी पड़ने वाली है गाइस मुझे, और वर्क बेंच भी बनानी है। तो चलो वर्क बेंच बना लेते हैं जल्दी से अंदर की साइड। और वर्क बेंच बनाने से पहले हमें यहाँ पर ऊपर की साइड से क्लोज़ करना था, तो चलो यहाँ पर एक वो स्टेयर लगाते हैं और ऊपर की साइड से क्लोज़ कर देते हैं। तो ये रहा फ्लोर, तो यहाँ यहीं पर लगाते हैं। तो ट्रायंगुलर भी है गाइस वैसे तो। और गाइस लकड़ी ख़त्म हो चुकी है, तो चलो अब बनाते हैं वर्क बेंच। तो ये रही वर्क बेंच, तो बनाते हैं वर्क बेंच। वर्क बेंच तो सस्ते में ही बन गई गाइस वैसे, ज़्यादा लकड़ी वगैरह नहीं ली इसने। और ये टाइम लेती है 15 सेकंड वगैरह। और यहाँ पर घनी है forge, work bench, tailoring, cooking, पता नहीं क्या क्या है। तो चलो इस वर्क बेंच को लगाते हैं जल्दी से। तो ये रही हमारी वर्क बेंच, तो इसको लगाते हैं जल्दी से। ये यहाँ पर जब ग्रीन हो जाए जब इसको लगा देते हैं प्लेस। तो ये बन चुकी है गाइज। और इसके अंदर हम अपने इक्विपमेंट बना सकते हैं। तो इक्विपमेंट की तो हमें ज़रूरत है नहीं, और मैंने गलती से मुक्का मार दिया इसके। तो यहाँ पर देखो रेसिपी है, और यहाँ पर जो क्राफ्ट में चलेगी वो दिखेगी। और नीचे जब रेसिपी पर क्लिक करोगे जब आपको दिखेगी कि आप क्या क्या बना सकते हो, आपके पास ये सामान होना चाहिए। तो चलो बाहर की साइड चलते हैं जल्दी से, और थोड़ी बहुत लकड़ी की भी ज़रूरत है मुझे। तो ओके गाइज, नेक्स्ट वीडियो जल्दी आएगी इसकी, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जब तक, और बताना आपको क्या समझना है इस गेम में, तो मैं ट्राई करूँगा अगले वीडियो में बताने का। तो ओके गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय। और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना।